IG Punjab rao sardar ali khan की जेर सदारत Central Police Office में रवां साल की आखिरी RPOs video link conference का इनकाद किया गया। फैसलाबाद में शहरी के कत्ल का मामला, फैसलाबाद पुलिस ने 24 घंटों के अंदर कातिल को गिरफ्तार कर लिया। और चीचावतनी में गुमशुदा बच्ची अदीबा मुबारक की तलाश जारी, डीपीओ साहिवाल सादिक बलोच की बच्ची की बाज़याबी की यकीन दहानी। अस्सलाम वालेकुम, सेफ सिटी टीवी के साथ मैं हूं आजिल हसनात। नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। IG Punjab rao sardar ali khan की जेर सदारत Central Police Office में रवां साल की आखिरी RPOs video link conference का इनेकाद। न्यू ईयर नाइट के मौका पर वन व्हीलिंग, हवाई फायरिंग, काइट फ्लाइंग और आतिशगीर मादे की खरीदो फरोख्त पर सख्त एक्शन करने की हदायत। IG Punjab ने मनशियात के इस्तेमाल, शीशा, आइस और शराब, बिलखसूस जहरीली शराब की रोकथाम के लिए सख्त क्रैकडाउन का हुक्म दे दिया। इजलास में IG Punjab ने तमाम अजला को गिरजाघरों, तफरीही मकामात और गैर मुल्की शहरियों की सिक्योरिटी के लिए खसूसी इंतजाम करने की भी हदायत दी और लाहौर, शेखपुरा, रावलपिंडी, मुल्तान, फैसलाबाद और गुजरांवाला रीजन्स को न्यू ईयर नाइट के हवाले से खसूसी टास्क सौंपा गया। इस मौका पर IG Punjab rao sardar ali khan ने कहा है कि नया साल Punjab Police के लिए मजीद बेहतरी का साल साबित होगा। मुनज़्ज़म जराइम का खात्मा अव्वलीन तरजीह होगा। शहरियों के मसाइल के हल के लिए RPOs, DPOs, तहसीलों और थानों में जाकर खुली कचहरियाँ लगाएं। एफआईआर के इंदराज में ताखीर बर्दाश्त नहीं। क्राइम की फ्री रजिस्ट्रेशन से ही मुनज़्ज़म जराइम के खात्मे में मदद मिलेगी। फील्ड अफसरान खुद थानों का दौरा करें। जराइम की रोकथाम के लिए रात के वक्त पेट्रोलिंग में इजाफा किया जाए। IG Punjab का मजीद कहना था कि इश्तिहारी मुलजिमान, अदालती मफरूरान और ख़तरनाक गैंग्स की प्रोफाइलिंग करके जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से इन्हें गिरफ्तार किया जाए। सूबा भर के होटल्स, सराय और क्याम गाहों के मालिकान और इंतज़ामिया को होटल आई के इस्तेमाल का पाबंद करें। खिलाफ वर्जी पर एक्शन किया जाए। तमाम अजला में मवेशी चोरी की रोकथाम, मुनज़्ज़म गिरोह की गिरफ्तारी और माल मवेशी की बरामदगी पर खसूसी तवज्जो दी जाए। बच्चों और ख़वातीन पर तशद्दुद, हरासमेंट, गुमशुदगी और ज़्यादती के वाक़यात पर ज़ीरो टॉलरेंस के तहत फौरी एक्शन किया जाए। Lahore Police ने जराइम के खात्मे और मुजरमों की बेखकुनी बारे सालाना कारकर्दगी के अदाद शुमार जारी कर दिए। 2021 में Lahore Police ऑपरेशन विंग ने चौंतीस हज़ार तीन सौ पचासी जराइम पेशा अफराद को गिरफ्तार किया। डकैती और चोरी की वारदातों में मुलव्विस नौ सौ अठहत्तर गैंग्स के दो हज़ार चार सौ उनासी मेम्बरान को गिरफ्तार किया गया। कैटेगरी ए के दो सौ अड़तीस, बी के तीन हज़ार दो सौ नब्बे इश्तिहारी मुजरमान, जबकि पाँच हज़ार चार सौ चौहत्तर अदालती मफरूरान को गिरफ्तार किया गया। मुलजिमान से तेरह करोड़ उन्नीस लाख रुपए से जायद मालियत का माल मसरूका बरामद। मजीद एक हज़ार चौवालीस मुकदमात।
ट्रेस हुए। नाजायज़ असलहा के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन के दौरान 6,240 मुलजमान गिरफ्तार हुए। कहबा खानों के खिलाफ कार्रवाई के दौरान 2,527 मुलजमान गिरफ्तार, सात सौ सैंतीस मुकदमात दर्ज किए गए। पतंगबाजी के दस हज़ार तीन सौ नवासी, वन व्हीलिंग के एक हज़ार तीन सौ तैंतालीस और हवाई फायरिंग के छह सौ पचहत्तर मुकदमात दर्ज किए गए। डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर आबिद खान का कहना है कि लाहौर शहर को अमन का गहवारा बनाने के लिए तमाम तर वसाइल बरोए कार ला रहे हैं। फैसलाबाद में शहरी के कत्ल का मामला। फैसलाबाद पुलिस ने 24 घंटों के अंदर कातिल को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम हमजा ने मामूली तल्ख कलामी पर राना मोहम्मद सफियान खान को फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। फैसलाबाद पुलिस ने खसूसी टीमें तश्कील देकर सर्च ऑपरेशन किया और मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम से वाक़े में इस्तेमाल होने वाला पिस्टल भी बरामद कर लिया गया है। सीपीओ मुबशिर मेकन का कहना है कि केस की तफ्तीश को जल्द अज जल्द मुकम्मल करके मुलजिम को सख्त से सख्त सजा दिलवाई जाएगी। चीचावतनी में गुमशुदा बच्ची अदीबा मुबारक की तलाश जारी। डीपीओ साहिवाल सादिक बलोच की बच्ची की बाजियाबी की यकीन दहानी। डीपीओ साहिवाल सादिक बलोच चीचावतनी में गुमशुदा बच्ची अदीबा मुबारक के घर गए और बच्ची के वालिद मुबारक अली से मुलाकात की। उन्होंने बच्ची के वालिद को तसल्ली दी और कहा कि आपके दुख को महसूस कर सकते हैं, अदीबा मुबारक की बाजियाबी तक चैन से नहीं बैठेंगे। बच्ची की बाजियाबी के लिए मुख्तलिफ टीमें कोशिशें कर रही हैं। खुद रोज़ाना की बुनियाद पर इनकी निगरानी और प्रोग्रेस का जायज़ा ले रहा हूँ। इंशाअल्लाह जल्द अदीबा की बाजियाबी को यकीनी बनाकर मुलजमान को सख्त से सख्त सजा दिलवाई जाएगी। झेलम पुलिस ने मनशियात फरोश और नजायज़ असलहा रखने वाले मुलजमान गिरफ्तार कर लिए। थाना सुहावा झेलम पुलिस ने कार्रवाई करते हुए नजायज़ असलहा रखने वाले मुलजिम बिलाल अहमद को नजायज़ असलहा समेत गिरफ्तार किया। थाना सदर पुलिस ने मनशियात फरोश मोहम्मद तनवीर के कब्जा से 138 ग्राम चरस बरामद की। दूसरी तरफ थाना दीना पुलिस ने मनशियात फरोश खालिद मोहम्मद को गिरफ्तार किया, जिसके कब्जा से 10 लीटर शराब बरामद हुई है। जबकि न्यू ईयर नाइट पर आतिशबाजी की तैयारी करने वाले दो मुलजमान को भी सामान समेत गिरफ्तार किया गया है। मुलजमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। पोठोहार डिवीजन रावलपिंडी पुलिस का पतंग फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। एयरपोर्ट पुलिस ने दो पतंग फरोशों मोहम्मद हमीद और अली हैदर से 600 पतंगें और तीन डोरें बरामद की, जबकि रेस कोर्स पुलिस ने पतंग फरोश मोहम्मद सफ़ीर से 50 पतंगें और तीन डोरें बरामद की हैं। मुलजमान के खिलाफ काइट फ्लाइंग एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। पुलिस थाना सिटी राजनपुर की मनशियात फरोशों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई। नए साल के मौका पर शराब की बड़ी खेप की फरोख्त नाकाम बना दी गई। पुलिस ने कामयाब कार्रवाई के नतीजे में बदनाम ज़माना शराब फरोश अयाज ग्लोरी को गिरफ्तार और कब्जा से वलायती शराब की दो पेटियां बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। पुलिस की जानिब से नए साल की आमद के मौका पर जिला भर में क्रैकडाउन जारी है। ये थी अब तक की खबरें। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए P S C A dot media और सोशल मीडिया पेजेस।